Welcome. आज की कक्षा में T. S. Eliot द्वारा रचित Macavity The Mystery Cat को हम लोग पढ़ेंगे। बहुत से कवि हैं जिन्होंने अपने पालतू जीव जंतुओं के बारे में कविताओं की रचना की है। इतना ही नहीं, प्रकृति में जो विभिन्न प्रकार के जीव जंतु हैं उनका भी वर्णन कविताओं में किया गया है। यहाँ पर T. S. Eliot एक रहस्यमयी बिल्ली की कहानी को बता रहे हैं, जिस बिल्ली का नाम Macavity है। आए देखें हम लोग Macavity की क्या खासियत है, उसमें क्या विशेष है। The poet T. S. Eliot has composed Macavity. कवि T. S. Eliot ने Macavity The Mystery Cat poem की रचना की है। This poem is about his tame cat. यह कविता उनकी पालतू बिल्ली के बारे में है। He tells that his cat is very clever. वह कहते हैं कि उनका बिल्ली बहुत चालाक है। It is very tall and thin. यह लंबा और पतला दुबला है। इस कविता के माध्यम से T. S. Eliot अपने पालतू बिल्ली का वर्णन कर रहे हैं। वह कहते हैं कि उनका बिल्ली केवल चालाक नहीं है, बल्कि लंबा और पतला दुबला है। यह कह सकते हैं कि कई प्रकार के गुण गुण उसके बिल्ली में विद्यमान हैं। It is called hidden paws due to its smartness. अपनी सुंदरता के कारण कवि ने इसे छिपा हुआ पंजा कहा है। Its powers of levitation would make a fakir stare. इनके जो उड़ने की शक्ति है उसे देखकर एक फकीर भी निहारता रह जाता है। It always do crimes such as drinking milk and breaking glass. यह हमेशा कोई न कोई अपराध करते रहता है, जैसे कभी दूध पी लेना और कभी शीशे को तोड़ देना। कवि इसे हिडन पॉज, छिपा हुआ पंजा कहते हैं, कारण स्कॉटलैंड यार्ड की जो पुलिस सबसे स्मार्ट मानी जाती है वह भी इसे नहीं पकड़ पाती है।
इसमें उड़ने की या कूदने की एक असीम क्षमता है। जो फकीर वर्षों वर्ष तपस्या करते हैं कि उनमें कोई देवी शक्ति आ जाए, वे प्राप्त करने में वो सफल होते हैं। Macavity के अंदर वह क्षमता है कि वह बहुत ऊंचाई से छलांग मार सकता है और बहुत ऊंचाई तक पहुँच भी सकता है छलांग मारकर। कई तरह के अपराध करना इसके लिए बहुत ही आसान काम है, जिसमें से दूध पीना या शीशे को तोड़ देना यह सबसे कॉमन बात है। It goes everywhere, यह सभी जगह जाता है। The poet says that when it does crime it never remains there. कवि कहते हैं जब भी यह किसी तरह का अपराध करता है यह वहाँ पर नहीं रहता है। It cheats everyone but never leaves anything back. यह सबों को धोखा देता है लेकिन कुछ भी प्रमाण नहीं छोड़ता है। It is not like other cats. यह दूसरी बिल्लियों की तरह नहीं है। वास्तव में इसके लिए कोई भी वैसा जगह नहीं है जहाँ यह नहीं पहुँचता है। चाहे आप बेसमेंट में चाहें तो वहाँ मिल जाएँगे, अगर आप इसे सीढ़ियों पर देखना चाहें तो वहाँ मिल जाएँगे। लेकिन जब भी कोई क्राइम होता है, जब भी कोई अपराध होता है, तो क्राइम होने के बाद, अपराध होने के बाद वह वहाँ से तुरंत फरार हो जाता है। साथ ही साथ यह कोई अपना पहचान भी नहीं छोड़ता है जिसके आधार पर इसे पकड़ा जा सके। Macavity अन्य बिल्लियों की तरह नहीं है, यह कुछ खास है। It is a smart cat. यह बहुत ही सुंदर बिल्ली है। It does always mysterious things. यह हमेशा रहस्यमयी चीज़ों को करता है। It always does mistakes and crimes. यह हमेशा गलतियाँ करता है, अपराध करता है। But it is not present there. लेकिन वह वहाँ पर रहता नहीं है। It attracts everybody. यह सबों को अपनी ओर आकर्षित करता है। It attracts the poet from its personality. यह भी, यह कवि को भी अपने व्यक्तित्व से प्रभावित करता है, आकर्षित करता है। No other cat is like Macavity. Macavity के जैसा कोई दूसरा बिल्ली नहीं है। वास्तव में यह सुंदर है, रहस्यमयी कार्यों को अंजाम देने वाला है, गलतियाँ करता है, अपराध करता है, लेकिन अपराध के स्थल पर उपस्थित नहीं रहता है। यह इसका व्यक्तित्व काफ़ी आकर्षक है। यह अपने व्यक्तित्व से सबों को अपनी ओर आकर्षित आकर्षित करता है, अट्रैक्ट करता है। कवि भी इसके व्यक्तित्व से काफ़ी आकर्षित हैं। कवि कहते हैं, इस दुनिया में बहुत सारे बिल्लियाँ हुई, लेकिन कोई भी बिल्ली Macavity के तरह नहीं है। आप जो बहुत सारे बिल्लियों के नाम सुनते हैं, वो सब ऐसा कह सकते हैं कि इनके शिष्य हैं, चेले हैं, सबका गुरु यही Macavity है। यहाँ पर कवि ने इस कविता के माध्यम से एक बिल्ली के सुंदर चित्र को प्रस्तुत करने का प्रयास किया है कि बिल्ली कितनी तेज है, जो कई तरह के अपराधों को अंजाम देने के बावजूद पकड़ में नहीं आती है। बहुत बहुत धन्यवाद।